वाँ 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 अशिता जी वाँ क्या बात है इन गैनों से तो आपके खुबसूर्ती और भी निखराई है इतना भी मक्कर ना लगाया कीजिए कि सामने वाले को पता चल जाए कि आप उनकी जूट ही तारीफ कर रहे हैं भाई यही तो हमारा काम है लेकिन इस बार जो मैं आपको दिखाऊँगा ना रसम से आपकी आखें भटी की भटी रह जाएगे तो दिखाएंगे क्या हीरे इसमें ऐसी क्या खास बात है यह रो अनकट डाइमंड विल्कुल प्यॉर कच्छा माल जैसा ख़दान से निकला वैसा आपके सामने क्या बात है यह तो बहुत ही अच्छी बात है तो देर किस बात की है दिखाएए फिर अरे वावेश कहां थे इतनी देर सॉरी सर मैं ज़रा काम से गया था अच्छा एक काम करो स्टोर में जाओ और वो अनकट डाइमंड का पैकेट है वो ले किया कॉलिटी सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट के आप चिंता मत कीजिये मैं सारे डॉक्यमेंट्स रडी है आप तो बद ले जाएए मैं डॉक्यमेंट्स रडी करता हूं सर हुआ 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 है अर मरा बैदीरिकıKो को जोड़ो की नहीं अरे अरे मес मा करी चाँ जाओ नहीं को कॉन है कोई मंदर केसा आवे ऐचावी मेरा बैद्स यार रे अरे इस वी पकड़ो बैगू लेके भाग रहे व्रिफ्सत या अब इसरा भाग रहे हमादेश तुम कहा थे? मैं टॉयलेट किया था अरे तुम्हे भी टॉयलेट जाना था? अभी अभी एक बंदर अंदर आयो और कस्तमर का परस लिगे भाग गया क्या वह सर? बदा नहीं कोई बंदर जैसा आजमी उसकी बैग उठा के लेगे अरे सुनो तुम कहा जा रहे हो करोडों के हीरे छोड़के इसारे बंदर ओगाड़ यह क्या है? काड़, आनन सर को बोलो के यहां पे फ्लैश मॉप डांस चल रहा है कोई चोरी बोरी नहीं हुई है जी बड़ी चिंके इनाउग्रेशन के लिए इतना सब कुछ और वो भी मॉल में सर वह बंदर नहीं था खाली डांस हो रहता सर कहां चले गए कुन हँOLL कुन है побए वह एंब करणा कि सर को हादश को मार दिया aff positions कोई भी इस Joining¿ बाहर नहीं जाएगा कि यह बखणा नहीं जाता करण ये ये! झाथ ये! हीरे भी अभेह र्लेकिर्ट येंटorthना है आनन जी है आनन जी आनन जी आनन जी रहा Тयाँ विहोशन, लिकिन जन्दा है हलो सर, सर मैं सेरी स्मॉल का मैनेजर मनीशू सर, मैंने अपको फोन करके बुलाय थे हैं राश को हाथ तो नहीं लगा है नहीं सर, मैंने किसी को भी किसी चीज को हाथ लगाने नहीं दिया चीक है, पेड़ी पंकच, यहां पे निचे सेक्रवटी के साथ रो और यहां मॉल से किसी को भी भार जाने मत देना जितने भी लोग है, उनके नाम, नंबर्स लो और तलाश ही लो उन सब की और वो जो बंदर के गिटब में डांसर्स थें सर, मैंने उन सब को अपने केविन में बंद करके रखा हुआ है और उनके सब दो गाट्स भी है, जैसा आपने फोन पर कहा था ओके है, मैं मिलता हूं लोगों से, चीक है और यह वी जोलेस, शोरूम कहां पर है? आज सरी, यह आपको बता देंगे सरी चलिए सरी, हानन जी है, एवी जोलेस के मलिक और यह दोने एवी जोलेस में काम कटते है ठीक है सर, हावेश बिचारा मेरा एक प्लॉई, खून हो गया सर उसका और मेरे करोणों के हीरे सर चोरी हो गए, कुछ कीजिए सर देखते हैं, आप लोग यही परुकिए है कर देखते हैं, कर देखते हैं, कर देखते हैं इस रोट से सर पे कहीं पर अरवार किया गया आपन जी आदन जी, जर अंदर आगे हैं ये सर जी सर क्या चोरी क्या क्या वायां पर और तो कुछ चोरी नहीं हुआ है, सिर्फ वो अंकट डाइमंड्स चोरी हुए करोड़ो रुपे के से, तो आप है वहीं पे वो ट्रे बे रख्ये हुए थे सर लगता है खून, सिर्फ अंकट हीरो के लिए हुआ है क्योंकि बाकी सारी जूलरी तो ऐसे ही है इतनी बेरहरमी से बिचारे को बारा आप यही पर थे जब यह सब हुआ? जी हाँ, मैं यही पर था वो अंकट डाइमंड्स मैंने आशिताजी को दिखाए उन्होंने पसंद भी किये यह भावेश स्टोर में गया डॉक्यमेंटेशन करने के लिए मैं तब तक वो उस तरफ मो करके वो नेकलेस ठीक कर रहा था उतने में मुझे आशिता जी के चिल्लाने की आवाज आई मैं तुरस मुड के देखा तो एक बंदर के भेस वाल आदमी उनकी हैंड बैग लेके भाग रहा था और वो उसके पीछे पीछे भागी चिल्लाती हुई तो मेरे दो एंप्लॉई स्कुल और समारा वो भी उसके पीछे पीछे भाग गई यह सुनके शायद भावेश अंदर से बाहर आया देखने के लिए और वो भी जाना चाहता था लेकिन मैंने उसको कहा कि ने तुम यहां दुकान में रहो देखो यह सब जोलरी बाहर पड़ी है इरका ध्यान रखो मैं स्टोर रूम में जाके थोड़ा काम है वो कर था मैं अंदर खा ही सथ कि मुझे बाहर से शोरगूल की आवाज आई तुरत बाहर है तो देखा के भावेश मरा पड़ा है उन में लग पड़ और यहां वो बंदर के भेस वाल आजबी खड़ा है मैंने उसे पकड़ने की कोशिश की लेकिन उसने मुझे यहां मारा और भाग यहां पर मेरे करोडों के हीरे चोड़ा के भाग यहां सर बंदर के भेस में आदमी है यह सीचिटीवी कैमरा भी तोड़ दिया अपुनी ने है चीज हम इसकी फुटेज देखना चाहते हैं तूटने से पहले की चीज इस सर क्या है श्ष्ट एक मिनट मैं आप लोगों को बता दू कि आप में से ही कोई एक खुनी है और जब तक वो हमें नहीं मिल जाता प्लीज आप लोग कोपरेट करिये, समझे अगर सर कैसे पता चलेगा की खुनी कोन है उसक्त सब लोगों ने मास प्लान रखा था और हम सब एक दूसरे को जानते भी नहीं है क्या? हाँ, सर आप लोग आप लोग आप एक दूसरे को नहीं जानते है? यह हाँ, सर हम सब एक ग्रूप के नहीं है आप लोग एक ग्रूप के नहीं है झाल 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 सर एक बात अजीब है जब उसने हीरे चुराई लिये थे फिर उसने क्यामरा क्यों तोड़ा जेरली मुझरिम जून करने से पहले क्यामरा तोड़ते हैं इसने बात में तोड़े दूसरी बात यह है कि उसने क्यामरा ढूंडने के कोशिश नहीं की उसे पता था क्यामरा का है सर याने की या तो उसने अपना होमवग अच्छे से किया था या फिर शायद वोई अंदरवाला ही है अंदरवाला? हम खुद अपनी दुकान की चोरी थोड़ी ना करवाएंगे ने माहम अंदरवाला है या बाहरवाला है वो तो सामने आहीं जाएगा सर एक और बात जब उसने बंदरवाले नकाप से अपना चैरा ढख रखा था तो फिर कैमरा तोड़ने की क्या था था? उसकतर उसे यह लगा हो के कैमरा तोड़ने से रेकॉर्डिंग मेट जाएगी और ऐसा थो है नहीं यह काम करो इस शोरूम को सील कर दो और आप और आप और आपका पूरा स्टाफ यहां से कोई बाहर नी जाएगा सभी रहेंगे मगर सर जिस वक्त यह सब हुआ उस वक्त तो हम उस बंदर पोश्वाले आदमी के पीछे भाग रहे थे फिर आप हम पे क्यूं शक कर रहे हैं जब तक असली खुनी पकड़ा नहीं जाता सी आईडी के शक के दाएरे में हर कोई रहता है अब फिलाल शक की सुई अटकी है उन बंदर के भेस में आए हुए डांसर स्वारा इसे छोई फोटिज के रचप से है तो हीरे इनमेंसे किसी हिक के पास होना चाहिए तलाशी चल रही है अबी तक तो मिला नहीं Sir हीरे किसी के पास भी झी है यहां भी sir, किसी के पास हो वाकट इसी ये कपड़ में पे खुन होगै रहा है नहीए、 Sir किसी की परस नहीं है तो फिर रहे नहीं है कि इस कमरे में तो सर चोर यह खोनी नहीं है तांसर है सर यह गलत मतला जबता मुझरी मिलेगा नहीं तता हम लोगों को बिठा कर अखेंगे अप सर प्लीज सर अब तो जानी दीजिए आप लोग यह बंकिंग एराउंड जिम के लिए यह डांस परफॉम करने आए ते ना किसने बलाय था अपलों पर यह पर इसना प्लाई था अपर अपर सर अबारे मॉबाईल फोन पर मैसिस आए था है तो जिघ और साहँ एंपर कुंसा मॉबाईल ए आप लोग यह यह शिंके मालिक विशाल कुमार ने दो दिन पले मैसिस किया था पसाध में एवीडियो भी से ही और हमारे कांट में परेसे एक थे सहर मैं परेसे नूंबर से में आया था कि मॉल के मैंस सॉयलेट से अपने अपने मंकीशूट्स लीकर अपने मॉद्धा मचा ले और सब लोगों के कर दो बैंके बाद के बाद भूला के डांस कर ले सर, हमारे साथ भी ऐसा ही हुआ था राम क्या बताया इस जिम के मालिक? विशाल कुमार मनी जी, आप तो जानते होंगे विशाल को हाँ सर, मुंकिंग एराउंड जिम के मालिक है विशाल जी सर, बुलाई या उनको जी सर पंकाष, इस माल में जितने भी CCTV कैमरास है, सब के फुटेज ले लो अपुल्वी, इन सब के एकांट में जिस एकांट से पैसे आये हैं, उस एकांट के बारे में पता करो ज़र सर परेणी इन सब को ज़रा दूसरी जगा लेके जाओ चलिए चलिए इस कमरे को भी अच्छी तरीके से चेक कर लेते हैं, क्या पता यहां कहीं चुपा दिया हूँ और में चोरियों तो इसमें हमारे के कसूर है, हमें क्यों रोका है चोरी ही नहीं, खून भी हुआ है, और जब तक खून ही पकड़ा नहीं जाता, तब तक यह लोग हम लोगों को जाने नहीं देंगे पता नहीं सुपा सुपा किस का मूद देख के निकलीती घर से, जो इस मॉल में आके फसना पड़ गया है हाँ मिशाल जी, आपको यह आइडिया कहां से आया, यह फ्लैश मॉब डांस का? सर मेरा यखिन कीजी, मैंने कोई फ्लैश मॉब डांस के करवाया मॉल में और सर मेरा जिब तो चालो होने से पहले ही उसकी बुकिंग फुलो हो चुकी है तो मुझे क्या फायदा होगा यह पड़िसिटी का? और विसे हई सारे ब्रांचे मेरे शहर में जिए देखेजिए यह आपके नंबर से डांसर्स को यह वीडियो और मैसेज कैसे क्या? सर यह मेरा नंबर नहीं है मेरा नंबर है 1-9-8-4-5-6-3-2-4-1 तो हो सकता है यह मेसेज यह आपके किसी स्टाफ आले ने बेजा? नहीं सर, किसी का भी नहीं है यह जरूर कोई और है जो मुझे बदनाम करने की कोशिश कर रहा है आप लोग टेलेकुम कंपनी से यह नंबर चेक करवाईए न उता हम पता करी लेंगे लेकिन आपको किसी पर शक है कौन कर सकता है इसा आपके नाम के आड़ में? ऐसा तो कोई दुश्मन नहीं है सर लेकिन सक्सेस को देख कर अगर कोई बन गया होका तो पता नहीं ठीक फिलाल आप जा सकते हैं लेकिन अगर ज़रुत पड़ी तो फिर भुला लेंगे और हां शेरशवर के भार में जाना हम ठीके सब्सक्राइब है ठीके सब्सक्राइब रेटी इसका नंबर ट्रैकिंग पर दान दो और ये जिस नंबर से डांसर को मैसेज आया है ना किसके नाम पर रिजिस्ट्रोड है और मनीशी उसादनी कुई गुला लो जिसने म्यूजिक ओन किया था ता तंसस के लिए हलो अजला ये सुरेश को तुंड़ो ये सुबा से दिखाई नहीं दे रहा हलो सब सर मौल के सारे CCTV फोटेज रेड़ी है ठीक, अनुवादे ठीक, नुटे मिटे बेड़ी है अनुटे गुदे रणी लौल पैम पैम अनुवा한테 एक निट, स्टॉप ज़र रिवाइंड करना स्टॉप यह आदमी लास मिनट में आया आपे मतलब सर यह हमारा मुझरिम यह पीसवा डान सर सर कहिए वह आदमी तो नहीं जो अशिता का बैग लेके जूल्री स्टोर से भागा था यह पंकश, यह वह आदमी नहीं है पिको इसके पिछे अशिता और जूल्री स्टोर का स्टाव भागा था वीसवा आदमी कोई और ही है सर यह वह आदमी है जो डान्स के दौरान जूल्री स्टोर में गया इसने भावेश का खून किया कामरा तोड़ा और फिर हीरे लेके भागें लेकिन फिर हीरे गये कहाँ हमने सब की तलाशे ली थे हीरे तो मिले नहीं हीरे कहीं छुपा दिये होंगे उसने या फिर किसी को दे दिये होंगे उसके पास तो टाइम था नहीं उसे तो फ्लैश डांस वो क्या है, फुंकच? फ्लैश मॉब यह, वो फ्लैश मॉब डांस में हिस्सा लेने जाना था नहीं जो फिरे हो तो टांस की बाद भी चुपा सकता है नहीं नहीं मैनिज़र साब के इसाबसे डांस कहतं होने के बाद सारे डांसेज मॉल में थे और उसके बाद सेक्योर्टी ने इन सब को मैंनेजर के कैबिन में बन कर दिया था हमें कैबिन के थलाशी तो ली वहाँ पे कोई हीरा भीरा तो नहीं हुला कहिए जूलरी शॉप और ये डांस जहां पे हुआ इसके बीच में कितनी दूरी होगी? करीब सतर से विच्यसमीटर के अससपस सतर-पच्चतर मीठर? काफी दूरी है इस बीच में हिरे कहीं चुपा सकता है वा फुर्वी वो बीच का जितना रास्ता है उसके फोटे चचेक करो तहरा सरर कि यहां पे पेका है उसने कुछ रिवाइंड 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 स्टॉप देखा क्या आदमी है सर गंदे पानी में पूरे हीरे पेख दिया है लगता है हाउस्किपिंग स्टाफ से उनका हाल चाल पूछना पड़ेगा हमारे आने तक कोई भी सामान इदर से उदर त बंगल जी साथ इस तरब पहुचे की पार्टी कहीं पे भी रखके चले जाते हो हां नहीं साब अचानक मॉल में डांस होने लगा तुम्हें देखने ही चला गिया राजू भी मेरे साथ था राजू बोलना हां साथ यह सहीं कह रहा है वाह गवा भी तायार है और यह बालती यह भी एकनम सही जगे रखे हां ताकि खूनी जूल्डी शॉप में खून करें चोरी करें और फिर यह से भागते हुए हीरे इस बाल्टी में डालें और फिर जाके डांस फ्लो जॉइन कर लें क्यों अगर खूने ने हीरे उस बाल्टी में डाले हैं तो जरूर उसका कोई ने कोई दूसरा साथी होगा जो वहां पर आया होगा बाल्टी से हीरे निकाल के ले गया होगा अगर फावट करो देखो बाल्टी के पास कौन आता है इस बगेट के आसपर सो कोई भी नहीं है इसका मतलब वो हीरे अभी भी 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 भुकेट में होगे हीरे तो बगेट में नहीं है कहां गायब कर दिये तुम लोगोंने हीरे सर मैंने कहाना की हीरे के बारे में मुझे कुछ नहीं मालू जैसे ही मौल में डांस देखने चला गया उसके बाद मनीश जीन ने बोला कि कोई भी आदमी किसी भी चीज को हाथ नहीं लगाएगा इसलिए मैंने इसको यहीं छोड़ दिया तो तुम दोपेर बारा बज़े क्यों पोचा लगा रहे थी? वो भी इसी कॉरिडोर में? तुम अब तक जवाब नहीं दिया? तो पेर को बारा बज़े पोचा क्यों लगा रहे थे? साहब, अपना काम सही तरीके से करना क्या गलत वाद है साहब? मैं तो सिर्फ सफाई कर रहा था साहब कोरिडोर की कोरिडोर की सफाई कर रहे थे या एरों की? साहब, कोरिडोर की साहब अच्छा, ये दिन में दो बार सफाई हर रोज होती है या आज कुछ आज बाद ये बावेश जी खुद तो मर गए और मरने से पहले मुझे पसा कर चले गए बावेश? ये बावेश का क्या लेने देना इससे? साहब, वो भावेश जी के हाथ से कोल्डिंग गर गए थी मंगल, मंगल जी साहर सुरो एक पिनुट प्लीज, सुरी यर मुझ से कोल्डरिंग गर गए थी जर आपनी साहफ कर बादो ना मैं कर देता हूँ साहर, अभी कर देता हूँ छूट बोल रहा हूँ मैं सच बोल रहा हूँ साब आप चाहे तो सीसी टीवी फुटेज देख सकते हैं साब सार यह सुरेश है इसी ने आज मुजिक अन किया था लेकिन पता नहीं क्यू यह बातरूम में चुपा वा था नहीं सर छुपा हूँ नहीं था मेरा पेट थोड़ा खराब है और फिर कभी भी जाना पर सकता सर बस पेट तो खराब होगा ही पुराने पापी जो हो पुरा ना पापी तु बसी जानते हो इसका क्रिमिनल रेकॉर्ड है हमारे पस अरे नहीं सर मैं इतना बड़ा भी पापी नहीं हूँ वो क्या है सर कि में कादभार मैं जेब कत्री के इलजाम में अंदर गया था इसलिए मैं जानता था सर कि इसमें सबसे पहले मैं इसलिए पेट खराब हो गया था यह मीजिक चलाने के लिए पैसे किस ने दिये थे विशाल ने नहीं सर विशाल जी ने नहीं दिये थे तो फिर किस ने दिये थे पैसे वो भावेश जी ने दिये थे सर मगर भावेश जी तो जुल्री स्टोर में काम करते थे कुछिं का प्रोशन क्यों करेंगे सर यह तु मैंने कभी पूछा लिए अब बज इतना कहानों ने मैंने किया सर शुरेश यह मुजिक ठीक बारा बज़े प्ले करवात लो कितने मज़े बारा बज़े गुड़ कमाल है जो आदमी मर चुका है सारा इल्जाम उसके सर पे डाल दो अपनी सफाय देने के लिए वापस आने वाला तो है नहीं सर मैं सच कर रहा हूँ मेरा यकीन कीजे सर बावेश हां कमाल है जिसको देखो वो बावेश का ही नाम लिये जा रहा है अब जीद अगर वो बंदर कॉस्टिम वहां वाश्रूम के अंदर था तो किसी ने तो वहां रखा होगा है मौल के में सॉलेट से अपने अपने मंकी सूट्स लेकर मौल में उद्धा मचा ले और सब लगों के बैग वए गरा चीन लेके बाद वहां पर डांस कर ले कहीं बावेश तो नहीं बावेश अपने के हिजाब से वह मौल के अंदर सुबह 10 बज़े आया था और उसके बाद किसी काम से वापस चला गया और बाद में वह बावने 12 बज़े के करीब वापस आया हालो हाँ ओके ओके थैंक्स सर जो पीस डांसर के मोबाईल पे मैसेज और वीडियो आया था वो भावेश के मोबाईल से आया था उसने दो दिन पहले नया सिम काड करीदा था यहां पे भी भावेश अच्छा पूर्विव एकाउंट नंबर के बारे में पता है चला जिसने सारे डांसर्स के अकाउंट में पैसे टांसफर किये थे सर्व अकाउंट नंबर मिने बैंक्स में भीजती है अभी तक कोई रिवर्ट निया है मैं फिर से चेक करती हूँ चलो, भावेश के फुटेज चेक करते हैं हम, मतलब ये के खुनी ने इस रोड से भावेश की खोपड़ी पर पांच बारवार किया ये देखो, ये पांच जखम के निशान इस मैं से चार जखम के निशान खाणव का बहुत ज़्यादा गहर है तकि ये जो निशान है ये गहरा नहीं हलका है लेक annually में एक गहरा बार किया है CCTV फुटेज में एक ही बार बार किया है इसका मतलब ये है वो वार जो हलका है गहरा नहीं खुनी ने एक बार वार किया, सीसी टीवी कैमरा तोड़ा और निकलने लगा, लेकिन ये भाई साब खड़े हो गया, मरे नहीं, खुनी ने देखा ये तो खड़ा हो गया, तो फिर उसने रॉड उठा करके इस पर दमा दम चार बार बहुत जबर्दस तरीके से वार किया, ये चेटियां? इतनी सारे चेटियां आप अमरी लैक पे? तोरेका चेटियां तो तभी आती है, जब किसी किस्म की गंद या कोई इसमेल उने अपरी दर्फ हाकरशित करती हो लेकिन इस इस हीरे के पाउच में ऐसा क्या है? इतने सारी चेदिया यह अट्राप कर रहा है यह तो पता लगाना पड़ेगा इस पाउच को दो कर इसके पानी को टेस्ट करके देखेंगे कि आखिर के ऐसी कौन सी कशिश थी इस पाउच में जिससे चीटिया इसकी तरफ आकर शिद हो गए पीटियों के तो एक ही कशिश होती है चीनी तभी तो बेनेडिक्ट सुगर टेस्ट कर दो प्रहा ही कर दो प्रहा हम कर दो एक हा उनक सा खár कर दो ढ dif एक हा सो झाल झाल खालियाथ, तो मंकी सूट ये भावेशी लेकर राया था, सारी प्लानिंग इसी के लगती है, अगर भावेशी मास्टर माइंड है, तो ऐसा लगता है के अगे प्लानिंग में कुछ तो गड़वड होगी, जिसके वएसे उसे हैं, अपनी जान गवानी पड़े, और उसका खुनी इन वीज दांसर में कोई एक है, लेकिन वो हो कोन सकता है, हो सकता है कि वो डांसर हो ही ना, क्या मतलब सर्, एक काम बरते हैं, इन डांसर को फिर से डांस करांते हैं, यह सर्, अभी वार कोई मिस्टी करती हैं होने, यह थो पत्ता करने, कर दो हैं हुँ, यह चक्कर है सर, सर उन 20 डांसर्स के अकाउंट में जिस अकाउंट से पैसे आय थे वो अकाउंट एक लड़की का है, उसका नाम कावेरी है और सर हरानी की बात यह है कि यह भावेश की गर्फरिंड है यहां भी भावेश कि आशालों की साब क्या है भगवान, मैं तो इस मौल में आके फस चुकी हूँ और पता नहीं उस याईडी कब आएंगे और स्खूनी को पकरेंगे देखे मैडम, उनी को ढूड़ने में और घर में मोजे ढूड़ने में फार्क होता है क्या दीरे रखे प्लीज अरे क्या धीलेज रखूं उपर से सी आईडी फोन भी लेके चले गए अरे कम से कम उनको कहके फिर से डांस ही दिखा दीजी नहीं तो अरे खेटर खोल के फिल्म ही दिखा दो ना क्या दो आएडम पूरा मौल सील कर दिया है यहां से कोई बाहर नहीं जा सकता है आप जो उपर है नहीं होगा स्क्यूज में एवरीबडी सी आईडी आप लोग पिछी जाईए आप लोग जिस पोजिशन में थे जिस तरीके तर तांस कर रहें थे को ऐसे ही करेंगे स्वरेश्ट सर्थ मेजी कॉन करो ठीक है ओके सर्थ आप आप जब की तरह एंगे सदल तो तुम हो खोनी है सर खून मेंने नहीं किया ए जुट बोलने से कोई फाइदा नहीं है समझे सर आपको कैसे पता है कि खून मेंनी किया डांस देखकर, सब डांस अलग कर रहे थे और तुम्हारा अलाग ही चल रहा था, है, साब पता चलता है कि डांसर तो नहीं हो तो, तुम एक चोर हो जिसने खून किया, सर, आप लोग मुझे जबुर्देशी पहसा रहे, हा, किसके कहने पे किया, भावेश, भावेश, भावे जूलर्स में एंटर करने के बाद वहाँ तुझे सिर्फ में मिलूँगा, तुपीछे से आके मेरे सर पेवाद करना, सामने एक ब्लैक ट्रे में हीरे रखे होंगे, लेकिन निकलने से पहले एक पात तथियान रखना, एक CCTV कैमरा है, उसे तोड़ना मत पूलना, उसके बाद लग गई और और मर गया, गल्ती एक बार होती है, चार बार नहीं, वावेश के सिर पर एक नहीं, चार बार किये गया है, चार! चार बार? सर, मैंने तो लेकिन सिफ एकी बार मारा रा था सर, क्या? अगर हीरों के पाउच में ये चीनी कैसे आ सकती है? आ सकती देया, बिलकुल आ सकती है. अगर हीरे हीरे नहों, शक्कर के टुकड़े हो तो? क्या? वो हीरे नकली थे? वो चीनी के टुकड़े थे वो? बिलकुल. मतलब अशीता लाखो रूपे की चीनी खरीदने वाली थी? अशीनी के वेसे भावेश के जान भी चलीगे. अप्ट साब, आरिशों कि आपके जांच में कुछ गड़वड़ नहीं है? एक्स्क्यूस मी? मेरा मतलब है कि आप... नहीं, नहीं. कोई गड़वड़ नहीं हुई दया. वो शक्कर ही थी. इसलिए तो फ्रेडी को उस पोचे वाली बाल्टी में कुछ नहीं मिला. क्योंकि हीरे थे ही नहीं, शक्कर थी जो पाड़ी में गुल गई. यहनों के दुकान में हीरों के जगे पे चीनी. हाट या? अब जी, एक केस फुटा उल्टा फुटा हो गया है. खुनी उन बंदों में से कोई नहीं है. क्या? सर, अब अगर सुंदर पकड़ा जा जुका है, तो आपको ऐसा खिल दग रहे हैं कि खुन इसने नहीं किया है? हम यह नहीं कह रहे हैं कि सुंदर मुझरिम नहीं है. मुझरिम है. लेकिन इसका अपराद सिर्फ इतना है कि इसने दुकान में चोरी किया है, और भावेश पे हमला किया है. भावेश की जान लेने वाला कोई और है. वह कौन है, सर? बताते हैं बस कुछ पलों की बात है, अभी खुनी सामने आ जाएगा. सुंदर, तुमने भावेश के सिर पे कितनी बार हमला किया था? सर मेने भावेश के सर पर एक बार हमला किया था और फिर कैमरा तोड़के वाह से भाग निकला. और तुम्हारे जाने के सिर पावेश के सर पर तीन चार तगड़े वार जड़ दी है. आप सब लोग बेरी तरफ ऐसे क्यों देख रहे हैं? क्योंकि उस फाक्त दुकान में आपके सिर ता कोई और था नहीं? नहीं सर मैं तो दुकान में घायल पड़ा हुआ था, क्योंकि ये सुंदर ने मुछ पर अटक किया था. सर, सर ये जूट के रहे सर में पर अटक किया है नहीं सर. अरे मैं क्यों जूट काऊंगा? वैसे भी मेरे तो करोडों के हीरों का लुक्सान हो गया है. करोडों रुपए की चीनी? ऐसी चीनी की चाय पेरे बहुत मजा आएगा बस. यार मैं सोच रहा हूँ एक शक्कर के दुकान मैं भी खोल लो. चाहां सितर इसी कस्टमर आये और शक्कर के कुछ टुक्णों के बदले इतने सारे रुपए दे जाए. क्या? वो हीरे हीरे नहीं थे. शक्कर के टुक्रे थे. जी हां. बहुत लंबी प्लानिंग किये दिया आनन जी. इचले ही मैंने दुकान का इंशुरेंस डबल किया और अब दुकान में चोरी करवाती ताकि आराम से माला माल हो जाए. बाइदे वे मिस्टर आनन, आपको एक बात बताना तो भोली गया. आपके जो असली अंकट हीरे घर में रखे हुए दे ना, वो हमने बरामत कर लिया है. मिस्टर आनन सच बोलने के अलबाद तुमारे पास और कोई रास्ता नहीं है. भाविश्ट है थिए? छिए? पासर, लेकिन अगे अधारस और जोर से मारा होता है, तो मैं तो हुँँख्व्व्ण है. और शक्क्र लेकिया. प्लांटिक्स असपुँष्ट तो. घया सरु ठीक है. जी, सरु. तुम्हें भावेश का खून कर दिया, ताके उसे उसका हिस्सा ना देना पड़े तुम्हारे हीरे तो तुम्हारे पास ही थे, लेकिन चुके वो चोरी हो गए, इसलिए इंचॉरेंस के पैसे भे तुम्हें ही मिलता है सर, अगर भावेश का खून नहीं करता तो वो मुझे जिंदगी भर ब्लैकमेल करता रहता प्लानिंग तो अच्छे की थे, डांसर्स ने तो मास्क लगाया हुआ था, कोई किसी को पैचानता नहीं था वो डांस करते और चले जाते और फस्ता भावेश और भावेश को भी तुमने जिन्दा नहीं छोड़ा कि वो कुछ पोल सके, हैं? अगर प्लान तो फूल प्रूफ था लेकिन अचानक वो वाच्छमेन मेरी दुकान में आगे उसने भावेश की लाश देखी और शोर मचाना शुरू कर दिया वही पे मैं फसके साथ, साथ हर मुझरिम यही बेवकूफी करता है उसे लगता है कि उसका प्लान फूल प्रूफ है लेकिन ऐसा होता नहीं है कभी ना कभी पकड़ा जाता ही है वो अब जेल की सलाकों के पीछे बैट के सोचना थोड़ी सी नुक्सान वाली जिंदगी बेतर थी या चेल के अंदेरी काल कोटरे